Hello learners, welcome to our channel EDUWIZ PAWAN. I hope आप लोग सभी के अच्छे होंगे। आज हम लोग Jharkhand Council of Educational Research and Training Ranchi की ओर से जारी किया गया second terminal exam session 21-22 model question paper set 4, ठीक है, set 4 class 10 subject English. इससे पहले भी हमने सेट 1 2 3 5 के जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस अपलोड कर चुके हैं। आज हम लोग क्लास 10 का सेट 4 का एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का आंसर उसका प्रैक्टिस करने जा रहे हैं। वीडियो में लास्ट तक आप लोग बने रहिएगा। Question is question number 17, set 4 का question number seven, seventeen. How did Bholi's teacher play an important role in changing the course of her life? ठीक है, क्वेश्चन देखिएगा आप लोग अच्छे से ध्यान से समझिएगा, तभी जाके आप उसको आंसर्स को सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि Bholi's teacher play an important role. ठीक है, यहाँ पर जो है स्ट्रेस दिया गया है भोली's टीचर के ऊपर कि भोली की जो शिक्षक थे, जो शिक्षिका थी, वो एक इम्पॉर्टेंट रोल अदा करती है किस चीज़ में, changing the course of her life, यानी भोली का जो जीवन शैली में परिवर्तन आया, वो जो बुद्धू भोली जिसे कहा जाता था, वो भोली जो किसी से बोलने नहीं सकती थी, हकलाती थी, किसी व्यक्ति के सामने नहीं जाती थी, लोग उसका मजाक उड़ाते थे, वो भोली कैसे एक बोल्ड भोली में तब्दील हो गई, एक कंप्लीट वुमेन बन गई, जिसने कि सोचिए उतने बड़े ऑफ़र जो विशंबर से उसका विवाह किया जा रहा था, उतने बड़े ऑफ़र को उसने ठुकरा दिया। तो इतना सारा क्वालिटीज़ में जो उसका चेंजेस आया भोली के कैरेक्टर में, ठीक है, भोली के चरित्र में जो परिवर्तन आया वो सारा किसकी वजह से आया, ठीक है, तो टीचर की वजह से आया, ठीक है, भोली's टीचर। तो वही क्वेश्चन भी पूछ रहा है कि how did, कैसे, कैसे भोली के शिक्षक ने एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा की, भोली के जो मतलब कैरेक्टर में परिवर्तन आया, उसके जीवन में परिवर्तन आया, तो कैसे, ठीक है। तो that means हमको इस आंसर में फोकस करना है, क्वालिटी बताना है कि टीचर का, कि टीचर ने क्या-क्या किया जिसके चलते भोली में, भोली के जीवन में परिवर्तन आया। Let's start the answer. Question is how did Bholi's teacher play an important role in changing the course of her life? Come to the answer. A teacher is truly an artist. ठीक है, शिक्षक वास्तव में एक सच्चे आर्टिस्ट होते हैं। Who makes his pupils new things, जो कि अपने पीपल्स यानी जो स्टूडेंट्स होते हैं उनमें एक न्यू थिंग्स कहने का मतलब, मतलब उ-, उनके जो चरित्र होता है, उनकी जो पर्सनैलिटी होती है उसको वो नया बना देते हैं। सपोज कोई कमज़ोर विद्यार्थी है, वो स्कूल में शिक्षा ग्रहण किया, टीचर्स ने उसके साथ अच्छे व्यवहार किया, उसके जो, अ, लाइफस्टाइल में परिवर्तन लाया, उसको मोटिवेट किया, उसको बतलाया कि आप ये काम करो तो अच्छे से कर सकते हो, तो इससे क्या होता है कि वो एक नया जो मतलब जो उसका कैरेक्टर होता है वो एकदम नया कैरेक्टर में परिवर्तित हो जाता है, ठीक है। आप बिलीव भी नहीं कर सकते हो, इतने ज़्यादा चेंजेस आ जाते हैं। देखिएगा स्कूल टाइम में कोई लड़का या लड़की जो है एवरेज स्टूडेंट रहा हो, एवरेज मार्क्स लाता होगा, लेकिन आप देखिएगा कि उसने सबसे पहले जो है जॉब ले लिया या बिजनेस पकड़ लिया, कुछ भी वो मतलब अच्छी खासी अर्निंग कर रहा है ऐसा करके। तो ये सारा मतलब इसके पीछे बहुत सारा जो है टीचर्स का योगदान रहता है। तो वही यहाँ भी बोल रहा है, teacher is truly an artist who makes his people new things. Bholi is a new piece of art of her teacher. और यहाँ भोली जो थी एक नए आर्ट के रूप में तब्दील हुई थी। जिस प्रकार से देखिएगा जो कुम्हार होता है, मिट्टी का जो हांडी वगैरह बनाता है, तो देखिएगा जब वो कुम्हार मिट्टी का हांडी बनाता है तो कोई हांडी देखिएगा इस प्रकार से रहती है, मतलब मुंह पतला रहेगा, किसी में देखिएगा आप जो है वो एकदम सुराही टाइप से पतला रहता है गर्दन, उसके बाद फिर नीचे मोटा होता है, तो अलग-अलग देखिएगा वो उसे रूप प्रदान करता है। तो उसी प्रकार से भोली का जो कैरेक्टर था वो उसके टीचर के लिए एक न्यू पीस ऑफ आर्ट था, ठीक है, एक नई कलाकृति थी उसके शिक्षक की। Bholi's teacher acted more than Bholi's parents, ठीक है। और देखिएगा किसी भी स्टूडेंट के जो कैरेक्टर बिल्डिंग होता है या वो किसी लक्ष्य को हासिल करता है तो देखिएगा वो श्रेय अपने माता-पिता को देता है। वो बोलता है कि आज मैं जो भी कुछ हूँ अपने माता-पिता की वजह से हूँ। लेकिन यहाँ के केस में, भोली के केस में, Bholi's teacher acted more than Bholi's parents, यानी भोली के माता-पिता से ज़्यादा एक्टेड, यानी जो गतिविधियाँ की गई, जो क्रियाकलाप किए गए, वो किसके द्वारा, भोली के शिक्षक के द्वारा किए गए। She showed her great love and affection which was never shown by Bholi's mother. Bholi के टीचर के द्वारा भोली के साथ इतना ज़्यादा जो है लव और अफेक्शन, प्रेम, लगाव, ठीक है, इतने अच्छे से बर्ताव किया गया, इतने पोलाइट व्यवहार किया गया, इतने अच्छे से उसके साथ बातचीत की गई कि भोली के माता-पिता भी मतलब उसके साथ इतना अच्छा बर्ताव नहीं करते थे। तो यही सबसे बड़ा रीज़न था। उसके शिक्षिका ने उससे कहा, she told her that if she come to school no one would laugh at her. पहले क्या होता था, भोली हकलाती थी, लोगों के पास जाने से शर्माती थी, लोग उस पर हंसते थे। तो उसकी मैडम ने कहा कि यदि वो डेली स्कूल आएगी, ठीक है, come to school, no one would laugh at her, कोई भी उस पर मजाक नहीं उड़ाएगा, कोई भी उस पर नहीं हंसेगा। People would listen to her with respect, लोग उसकी बातों को सुनेंगे। कैसे सुनेंगे? रेस्पेक्ट के साथ, मतलब एक आदर सम्मान के साथ। पहले उसकी बातों को सुनते थे तो हंसी मजाक में उड़ा देते थे, लेकिन अब उसको आदर सम्मान के साथ उसकी बातों को सुनेंगे। And her Schooling made her a complete woman. और वो यदि रेगुलर स्कूल आएगी, अच्छे से पढ़ाई लिखाई करेगी, कुछ जॉब हासिल करेगी, या मान लीजिए जॉब हासिल नहीं भी हुआ तो उसके कैरेक्टर में इतना परिवर्तन आ जाएगा कि वो एक संपूर्ण महिला में तब्दील हो जाएगी। Bholi stood on her own legs, वो अपने पैरों पर खड़ी हो जाएगी, ठीक है। She faced the problems of life with confidence, ठीक है। जीवन में हमारे साथ देखिएगा बहुत सारी कठिनाइयाँ आती हैं, लेकिन हर कोई उसे किसी न किसी रूप में समाधान करता ही है, लेकिन एक जो शिक्षित व्यक्ति है वो अपनी समस्या का समाधान काफ़ी कॉन्फिडेंस के साथ करता है। और वही भोली के केस में भी था कि भोली जो है जीवन की जो प्रॉब्लम्स है उसको पूरे कॉन्फिडेंस के साथ, एकदम भरोसे के साथ सॉल्व कर सकती है। She gave her a new hope, वो उसे एक नई आशा की किरण प्रदान करती है, एक नया लाइफस्टाइल प्रदान करती है। She told her that one day she would be more learned than anyone else in the village. उसकी मैडम उसको बताती हैं कि वन डे, एक दिन ऐसा आएगा, she would be more learned, यानी वो पूरे गांव में, ठीक है, इन द विलेज, पूरे गांव में सबसे ज़्यादा पढ़ी लिखी, शिक्षित, समझदार महिला बन जाएगी, देन एनीवन एल्स, माने किसी अन्य माने व्यक्ति से, महिला से, पुरुष से वो ज़्यादा शिक्षित, प्रभावी, समझदार लड़की या महिला बन जाएगी। ऐसा ये सब किसने कहा? ये सारी बातें उसकी मैडम ने। तो देखिए वो कितना मेहनत कर रही हैं, ठीक है, एक एकदम मतलब अपने बच्चे जैसा वो बिहेव करती हैं भोली के साथ। भो, Bholi rightly refuses to marry Vishambar, और इन्हीं सब का परिणाम हम लोग देखते हैं, मतलब किसका परिणाम, जो भोली ने एजुकेशन ग्रहण किया, ठीक है, उसकी टीचर ने जो उसको शिक्षा दी, ठीक है, तो ये सभी का परिणाम हुआ उसकी एजुकेशन का, उसके टीचर ने उसे बताया उसका कि उसने बिशंबर का जो मैरिज प्रपोजल था, विवाह का प्रस्ताव था, उसको रिफ्यूज़ कर दिया, मतलब ठुकरा दिया। She decided to teach in the same school, और ये एजुकेशन ही था जो उसने डिसाइड किया कि वो उसी स्कूल में पढ़ाएगी where she had learned so much, जहाँ उसने इतना ज़्यादा ज्ञान अर्जित किया। She dedicates herself to the service of her parents, वो क्या करेगी, अपनी सर्विस, अपनी सेवा जो है समर्पित हो जाएगी अपने माता पिता की सेवा में। Who always neglected हर, भोले के माता पिता देखिएगा छोटे समय से ही भोले को नेग्लेक्ट किया करते थे, उसके भाई बहन के कपड़े उसे पहना दिया करते थे, उस पर ध्यान नहीं दिया जाता था, वो पढ़ लिख के क्या करेगी ऐसा करके उसे समझा जाता था। लेकिन वही भोली आज जो है अपने आप को, अपना जीवन जो है अपने माता पिता की सेवा में समर्पित करने के लिए रेडी है, ठीक है। और ये वही माता पिता जो उसे हमेशा नेग्लेक्ट करते थे, उस पर कभी ध्यान नहीं देते थे, ठीक है, उसको कभी ठीक से नहाते नहलाते नहलाते धुलाते नहीं थे, ड्रेस सेंस उसका ठीक नहीं रहता था, पुराने उसकी दीदी लोग का कपड़ा वो सब पहनाया करते थे, इस प्रकार, मतलब एक तरह से बोलिए शुरू से वो एक नेग्लेक्टेड चाइल्ड थी, ठीक है, मतलब उस अनदेखा किया जाता था। और वही भोली आज सो, सोचिए अपने माता पिता का बुढ़ापे का सहारा बन रही है।
It is all due to her teacher's sincere love and encouragement. और ये सारा पॉसिबल किस वजह से हुआ? उसकी जो शिक्षिका थी उसका सिंसियर लव एंड इनकरेजमेंट, उसने जो उसका उत्साह बढ़ाया, ठीक है, उसे जो प्रेरणा प्रदान की, यही ए मेन रीज़न था कि भोली में इतना सारा परिवर्तन आया। और यही हमारा क्वेश्चन भी था कि Bholi, how did Bholi's teacher play an important role in changing the course of her life, यानी भोली की, भोली की शिक्षिका ने क्या किया जिससे कि भोली के जीवन शैली में परिवर्तन आया। Okay, so learners, I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन आंसर्स पसंद आया होगा और इसका जो आंसर था क्वेश्चन का वो भी समझ में आ गया होगा। फ्यूचर में जो है हम लोग इसके क्वेश्चन नंबर 16, 18 और 19 के आंसर्स भी लेकर आएंगे। आप लोग हमारे चैनल के साथ बने रहिएगा। So learners, please stay connected with our channel EDUWIZ PAWAN and please like, share, subscribe our channel. Thank you.